लर्निंग थ्योरीज में हमें बीसवीं सदी में हम ये एक पैराडाइम शिफ्ट नज़र आता है जिसमें कि कंस्ट्रक्टिविज़म के बारे में बात होने लगी और जहाँ पर के स्कूल के साथ साथ स्कूल की अफादियत के साथ साथ बहुत से और स्टेक होल्डर्स की इम्पोर्टेंस को भी इंतहाई अहम समझा जाने लगा और उसको एक्नॉलेज किया जाने लगा, जिसमें कि पेरेंट्स का और कम्युनिटी का रोल बहुत ज़्यादा नुमाया है। जो रिसर्च Educational Leadership में इफ़ेक्टिव स्कूल्स के बारे में हुई तकरीबन 40-50 साल पहले और उसमें जो कोरिलेट्स और करेक्टरिस्टिक्स सेवन हमें पेश किए गए, उसमें भी एक अहम करेक्टरिस्टिक्स इसी ही ज़ुमरे में और इसी ही सिमत में हमें एक रहनुमाई करता है और वो बात करता है पॉजिटिव होम स्कूल रिलेशंस की। यानी होम एंड स्कूल के दरमियान में जो रिलेशनशिप होना है, होना चाहिए, वो क्यों ज़रूरी है? पहले तो हमें उसकी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। क्यों का जवाब अगर क्लियर हो तो फिर किस तरह से हम उसको बेहतर कर सकते हैं, उसका जवाब भी हम खुद ब खुद उसकी तरफ कन्विंस होके काम करना शुरू कर देते हैं। Nobody can deny the importance of the home and its life, जो कि एक बच्चा अपने साथ वो लेकर स्कूल में आता है। स्कूल में ख़ास तरह का सोशल कैपिटल डेवलप होता है, एक ख़ास तरह का आप समझिए कि वो एक्सपीरियंस डेवलप होता है जो कि बच्चे स्कूल लाइफ के अंदर जो भी हम कल्चर क्लेम करें कि this school is trying to establish this culture, ये भी नोन फैक्ट है कि स्कूल के उस कल्चर में बहुत सारी एक तरह से मिक्सिंग भी होती है, उसके अंदर एक को कंस्ट्रक्टिविज्म टेक प्लेस करता है जब हर घर का कल्चर उस बच्चे के साथ जो स्कूल में स्टूडेंट आ रहा है वो स्कूल में आता है और शामिल हो जाता है। सो, इस सोशल इंटरेक्शन को हम अगर ओवरलुक करें तो हमारी जो लर्निंग का प्रोसेस है, जो लर्निंग एनवायरनमेंट है, जो इफेक्टिव स्कूल्स में हम क्लेम कर रहे हैं, वो कभी भी सही तौर पे एस्टेब्लिश नहीं हो पाएगा। इसलिए होम एंड स्कूल के रिलेशनशिप को पूरी तरह से एक्नॉलेज किया जाता है, क्योंकि बच्चा आपके पास जिस एज पे जा रहा आ रहा है और अगर आप एजुकेशनल साइकोलॉजी की थ्योरीज को देखें तो उसमें आपकी माइंड की डेवलपमेंट, आपकी आपकी पर्सनालिटी की डेवलपमेंट, आपकी कॉग्निशन, आपकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट, उसकी सर्टन स्टेजेस हैं और सर्टन आप समझे कि एक प्रोसीजर्स हैं और वो इंटरलिंकिंग है डिफरेंट थ्योरीज में, जिसमें कि सोसाइटी का और मोर स्पेसिफिकली घर का जो एक एक्सपीरियंस है वो बहुत ज़्यादा अहम है। घर को और पेरेंट्स को, घर में भी सबसे ज़्यादा जो इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंस दी जाती है वो पेरेंट्स को दी जाती है, माँ और बाप को। उनके रोल की अफादियत, उनकी एक पर्टिकुलरली माँ के रोल की अफादियत को और उसके इंटरेक्शन को यंगर ईयर्स में अब दुनिया की हर रिसर्च एक्नॉलेज करती है, जैसे कि हमारे दीन में भी उसकी इंतहाई ज़्यादा अहमियत मौजूद है और उसकी आगाही हमें दी गई है। इसी तरह हर रिसर्च अब इस चीज़ को एक्नॉलेज कर रही है कि पेरेंटल जो इन्वॉल्वमेंट है और किसी भी बच्चे को अगर एक ऐसा घर में माहौल मिल रहा है कि जिसमें कि वो एक सेटिस्फाइड एनवायरनमेंट में अपने पेरेंट्स के साथ रह रहा है, तो उस बच्चे की लर्निंग एबिलिटीज़, उस बच्चे की एक पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, उसमें बहुत ज़्यादा बेहतरी और पॉजिटिविटी देखने को मिलती है as compare to another child जिस जो कि इस तरह के एनवायरनमेंट से अनफॉर्चुनेटली डिप्राइव्ड है। सो, इसलिए एक पहली बात कि पेरेंट्स को अपने रोल की इम्पोर्टेंस की अहमियत को भी आगाह करना एक तरह से स्कूल का फ़र्ज़ बन जाता है। नंबर टू कि स्कूल और उस घर के दरमियान में भी एक पॉजिटिव रिलेशनशिप मौजूद है या नहीं, वो किस तरह से आप उसको उस घर के एक्सपीरियंस को, घर के एक्सपर्ट्स को जो कि एजुकेशन के प्रोसेस में अननोइंगली पार्टिसिपेट बहुत एक्टिव स्टेक होल्डर के तौर पे कर रहे हैं, उनको आप कैसे अपने साथ शामिल करते हैं, ये ख़ास फोकस होता है इस तरह के स्कूल्स में जो कि इफ़ेक्टिव होते हैं। वो पेरेंट्स को इन्वॉल्व भी करते हैं, उनसे ओपिनियन भी लेते हैं, उनको फीडबैक भी लेते हैं, उनकी एक्सपर्टीज़ को यूटिलाइज भी करते हैं। और अगर आप फीडबैक कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आपने पीटीएम्स करवाई हैं, पेरेंट टीचर मीटिंग्स आप करवा रहे हैं अपने स्कूल में, आ, तो आपने अगर वहाँ पे किसी भी तरह का कोई ओपिनियन एक लेने के लिए ओपिनियन बॉक्स रखा है, फीडबैक लिया है, you must then make use of that opinion and the information that's coming through that uh, uh, you know resource. Otherwise uh, there is no point कि आप उनको क्यों बुला रहे हैं और उनको क्यों इंक्लूड कर रहे हैं, just to showcase your uh, soft soft boards or certain other things should not be the purpose. Secondly, अगर आपका उनके साथ एक अच्छा रिलेशनशिप एस्टेब्लिश्ड है तो समटाइम्स बच्चों में एक ऐसी तब्दीलियां भी देखने को मिलती हैं जो नाखुशगवार हो सकती हैं। फॉर एग्जांपल लड़ाई झगड़े की, खुदा न खास्ता किसी बुरी आदत की, जो कि स्कूल के कल्चर में अगर नहीं है तो फिर पेरेंट्स को और घर के साथ हमें एज टीम काम करने की ज़रूरत होती है ताकि हम उन प्रॉब्लम्स को एड्रेस कर सकें और हम अपने नेक्स्ट जनरेशन को जो हमने स्कूल से सोसाइटी को देनी है उसको बचा के एक अच्छे रास्ते पर गामज़न कर सकें। So parents and home does provide a lot of important help and role to play with school in the in the process of learning when it comes to effective schooling.